130 किलोमीटर रेंज, दशमलव तीन पाँच मिनट में चार्ज। मार्केट में आ गया दमदार स्कूटर, अब ओला की बोलती होगी बंद। Lambretta Elettra आज से लगभग 40 से 45 साल पहले Lambretta भारत में अपनी स्कूटर को लेकर काफ़ी पसंद किया जाता था, क्योंकि यह घरेलू स्कूटर के रूप में लोगों के बीच काफ़ी चलने में हुआ पता था। लेकिन भारत में इसका कारोबार लंबे समय तक नहीं चला और इसे मजबूरन बंद करना पड़ा। लेकिन एक बार फिर भारतीय बाजार में Lambretta ने अपनी दो पहिया वाहन के साथ एंट्री कर चुकी है। आइए इस Lambretta के स्कूटर पर एक नज़र डालते हैं। लोगों का खींचा ध्यान। वहीं कंपनी ने इसे दिसंबर 2023 में आयोजित E I C M A electric mobility show में पेश किया था, जहां से लोगों ने इसे काफी पसंद किया और लोग इसकी प्रोटोटाइप इलेक्ट्रिक को देखने के लिए काफी उत्सुक भी थे, जिसके बाद कंपनी ने उसे तैयार किया और पेश किया। अब लोगों का अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और कंपनी ने इसे इलेक्ट्रा नाम भी दे दिया है। क्या कुछ है इस स्कूटर में खास? कंपनी ने इस electricscooter को लेकर अभी इसके प्रोडक्शन मॉडल को लाने की तैयारी कर रही है और इसके सिग्नेचर डिजाइन एलिमेंट्स को भी तैयार करने का काम शुरू कर दिया है, जिसमें आगे की ओर कई बेहद खास फीचर्स देखने को मिलेंगे और इसे पूर्ण रूप से 21वीं सदी के स्कूटर के रूप में तैयार कर रही है। पाँच मिनट में होगा तीस प्रतिशत चार्ज। इसके अलावा कंपनी इसमें 220 वोल्ट की होम चार्जर से 5 मिनट में 30 परसेंट चार्ज किया जाएगा और 35 मिनट में इस बैटरी को फास्ट चार्जर की मदद से 80 प्रतिशत तक चार्ज कर लिया जाएगा। इसके अलावा इसमें 11 किलोवाट के इलेक्ट्रिक मोटर और 4.6 किलोवाट का बैटरी पैक दिया जाएगा, जिसे सिंगल चार्ज में 127 किलोमीटर तक चलाया जा सकेगा और इसकी टॉप स्पीड भी 110 किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। कब होगी लॉन्च और कितनी होगी कीमत? Lambretta Elettra को कंपनी इसी साल जून महीने तक लॉन्च कर सकती है और किसी कीमत की बात करें तो कंपनी ने अभी तक आधिकारिक तौर पर कोई जानकारी साझा नहीं की है, लेकिन अनुमानित है कि इसकी कीमत एक लाख रुपए के आसपास हो सकती है।
वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।